Hello everyone, ignore the location, but आज का जो टॉपिक है, I am going to touch some sensitive topic, some dark secrets of engineering. तो मैंने अभी दो वीडियोस बनाए, रियलिटी ऑफ Engineering और अनटोल्ड स्टोरीज ऑफ Engineering. आप सभी ने बहुत प्यार दिया और कमेंट सेक्शन में आ रहा था कि सर आप पार्ट थ्री बना दीजिए, तो ये काइंड ऑफ आप पार्ट थ्री इसको समझ सकते हो। तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। आपका जो भी फीडबैक होगा, सजेशन होगा, आप मुझे बताना। ये जो पीछे है ना, ये सबको आप इग्नोर कर दो, क्योंकि मैं बाहर बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ज़्यादा दूर नहीं जा पा रहा हूँ, तो आसपास में जो भी जगह मिल रहा है, जैसा भी मिल रहा है, I am trying to record. तो डार्क सीक्रेट्स में यार बहुत सारे टॉपिक्स है, लाइक Engineering में आप ऐसे ऐसे टॉपिक्स को टच करोगे, वो आप स्कूल टाइम में कभी नहीं किए होगे। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा specifically related to opposite gender attraction. हाँ, ये कॉमन टॉपिक है, मतलब लगेगा कि कॉमन है, बट कुछ डीप डाइव करके मैं सेंसिटिव टॉपिक को टच करूंगा। सबसे पहले क्या होता है, मैं सिंगल लोगों की बात करता हूँ, स्पेशली लॉन्डो की बात करता हूँ, बॉयज़। तो बॉयज़ लोग क्या होते हैं, वो स्कूल टाइम में नॉर्मल रहते हैं, किसी किसी के जो हैंडसम दिखते हैं, जो हाँ कॉन्फिडेंस होता है जिनमें, वो जाके अप्रोच कर लेते हैं। स्कूल में उनकी गर्लफ्रेंड्स होती हैं, ओके। एंड सिमिलरली ये लड़कियों के लिए भी एप्लीकेबल है, काफ़ी लड़कियां भी अप्रोच करती हैं। बट Engineering में क्या होता है ना, माहौल ही कुछ ऐसा होता है। आप देखते हो कि आपके सीनियर जितने भी हैं, ऑलमोस्ट हर किसी के गर्लफ्रेंड होते हैं। वही चार दीवारी में ना, मैंने पार्ट वन में बताया था, वही चार दीवारी में शुरू होता है, चार दीवारी में ख़त्म हो जाता है। बट डीमोटिवेट मत होना, इसके पॉजिटिव साइड्स भी, भी है, लॉन्ग टर्म चलते हैं। बट मैं आपको बताऊंगा रियलिटी क्या होता है यार। 80 टू 90% केस में जो होता है वही रियलिटी हम लोग मानेंगे ना, मेजोरिटी ऑफ द केसेस में होता है। क्या पता आपके साथ, अगर मेरे साथ हो सकता है तो वो सेम चीज़ आपके साथ भी हो सकता है, इसीलिए मैं उसकी बात कर रहा हूँ। तो जब आप कॉलेज में जा, जाते हो, सीनियर्स लोग को देखते हो, अपने बैच में भी शुरू हो जाता है, माहौल ही कुछ ऐसा होता है। आ, आपका सेम क्लास हो गया, सेम लैब हो गया, लैब में पार्टनर बन गई वो, और फिर आप बातचीत करते हो, पसंद आने लगती है। शाम के टाइम आप मिलते हो, चाय कॉफ़ी में जाते हो, समोसा खाने, मोमोज खाने जाते हो, बातचीत होता है, तो फिर आप रिटर्न आते हो, फिर फोटोज़ वगैरह जो क्लिक किए होते हैं वो शेयर होता है। रियलिटी बता रहा हूँ, यस। आप फोटोज़ वगैरह शेयर करते हो, स्टोरी स्टेटस में टैग करते हो, एंड रील शेयर करना शुरू होता है। रील्स तो अभी आया, मेरे टाइम पे रील्स वगैरह नहीं था, लास्ट लास्ट में आया, बट शुरू शुरू में जब मैं फर्स्ट ईयर में था उस टाइम पे रील्स वगैरह कॉन्सेप्ट नहीं था, शॉर्ट वीडियोस का कॉन्सेप्ट नहीं था।
सो हाँ, आप रील्स वगैरह शेयर करते हो, फिर रात में चैटिंग चलती है। घर पे रहते हो ना, आप कॉल पे बात नहीं कर सकते हो, बट कॉलेज में रहते हो, हॉस्टल में रहते हो, तो फिर आपके पास वो फ्रीडम है, आप वीडियो कॉल्स करते हो, आप कॉल्स करते हो, आप एक दूसरे को जानने का, समझने का कोशिश करते हो, तो धीरे धीरे बॉन्डिंग स्ट्रांग हो जाता है। अगले दिन फिर आप मिलते हो और ये प्रोसेस रिपीट होते जाता है, रिपीट होते जाता है। एक स्टेज के बाद लगता है कि यार ये जो पार्टनर है, she is perfect, he is perfect, और इसी को हम बीवी बनाएंगे, इसी को हम अपना पति बनाएंगे, ऐसा सोचते हो। हाँ, मैं दोनों जेंडर के लिए बता रहा हूँ ना, तो कंफ्यूज मत होना, क्योंकि लड़कियां भी एफर्ट्स देती हैं जो कि शो नहीं करती उतना, उनके अंदर भी वो चाहत होता है बट वो शो नहीं करते हैं। तो मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हाँ, ये वीडियो पूरा एंटायर वीडियो एक ही लोकेशन पे होगा, मैं चेंज नहीं करूँगा इसके लिए location, so please bear with me. तो आप जब लॉन्ग टर्म सोच लेते हो ना, तो एफर्ट्स भी आप ज़्यादा मारते हो, तो एफर्ट्स मारने के चक्कर में आप खुद का डैमेज करते हो। क्या क्या डैमेज की बात करता हूँ यार, दिल पे मत लेना, मैं फैक्ट बता रहा हूँ। आप ना खुद को इग्नोर करना शुरू करते हो। ये क्या क्वेश्चन है? हाँ, मतलब खुद को इग्नोर ये कैसे कर सकते हैं हम लोग? खुद को इग्नोर मतलब आपका जो प्रायोरिटी था इनिशियली जब आप इंजीनियरिंग ज्वाइन किए, ये था कि आप सक्सेसफुल बनोगे, एक अच्छा सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनोगे, पैसा कमाओगे, खुद पे काम करोगे, स्किल करो, स्किल डेवलप करोगे। बट आपको डाउन द लाइन रियलाइज होता है कि यार आप इतना टाइम इसमें इन्वेस्ट करते हो ना, बातचीत करने में, उनको खुश करने में, उनको हंसाने में, उनको पटाने में, तो आप ना खुद को थोड़ा सा पीछे छोड़ देते हो। आप स्किल्स डेवलप नहीं करते हो, आप काम नहीं करते हो, आप टालते जाते हो, कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है ना आप उसको भूलते जाते हो। इस चक्कर में लॉस किसका होता है? लॉस आपका होता है। फिर से बता रहा हूँ, लॉस किसका होता है? लॉस आपका होता है, खुद का होता है यार, खुद का ही लॉस होता है। अगर अच्छा चल गया, दोनों सपोर्टिव हो और सपोर्ट करते हो एक दूसरे को हर एक सिचुएशन में, हर एक सर्कमस्टेंस में, तब तो अच्छा है। एक दूसरे को स्किल सिखाते हो, एक दूसरे के साथ काम करते हो, ग्रो करते हो। Growing with each other is very important, जो कि कम लोग करते हैं। अगर आपको चेकलिस्ट बनाना है, आई एम सजेस्टिंग यू, अगर एक दूसरे के साथ रहना है, if you like the other person और बहुत दूर तक जाना है ना, आप चेकलिस्ट बनाओ और उसमें ना grow with each other. Grow with each other में क्या होता है, आप काम करो, सुबह उठते हो एक दूसरे को उठा दो, दैट इज वेरी गुड. हो सकता है यार, अभी मैं दूसरे बुजुर्गों की तरह मैं बात नहीं करूंगा कि ये सब चीज़ से दूर रहो, नहीं यार, ये सब के बहुत सारे प्लस पॉइंट्स होते हैं, मेरिट्स होते हैं जो आपको पुश करेगा आगे बढ़ने में, ग्रोथ करने में। बट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर सच में करना है तो आप talk it talk about it, आप उनसे बात करो इस सब चीज़ के बारे में। कैसे बात कर सकते हो, क्या बता सकते हो कि yes I really like you, I love you, You are my everything, you mean the world to me, but yes let's fix some time for our personal growth. साथ में रहेंगे। सपोज कॉलेज में जाते हो ना, वेब डेवलपमेंट बहुत हाइप होता है, वेबसाइट बनाना, H T M L, C S S, JavaScript वगैरह सब चीज़ें, तो आप उनको बता सकते हो कि साथ में हम लोग सीखते हैं, लेट्स फिक्स अ टाइम, हम यूट्यूब वीडियोस देखेंगे, हम कोर्स करेंगे और फिर एक दूसरे को सवाल पूछेंगे, और इसके साथ क्या होगा, हम लोग ग्रो कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि हम वो जो क्या बोलते हैं यार, निब्बा निब्बी के तरह, है ना, ऐसा नहीं होना चाहिए। <laughs> और निब्बा निब्बी के तरह बहुत लोग, मैं फैक्ट बता रहा हूँ, किसी भी चीज़ को दिल पे मत लेना। अगर वो सब चीज़ भी आप करते हो तो अच्छी बात है, बट साथ में खुद को ना पीछे मत छोड़ना यार, खुद को कभी भी पीछे मत छोड़ना। You should be in the top priority, खुद को हमेशा टॉप में रखो। मैंने भी गलती वही किया है कि मैंने खुद को उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया, जिस वजह से बाद में रिग्रेट होता है। मेरा भी लाइफ टाइम रिग्रेट रहेगा, बट कुछ अच्छा कर लेते तो वो रिग्रेट थोड़ा सा फेड आउट हो जाता है, बट वो रिग्रेट खुद के अंदर कभी मत आने देना। ग्रो करो, चेकलिस्ट बनाओ, चेकलिस्ट में काम लिख लो कि आज के दिन में हम लोग ये, ये साथ में काम करेंगे, तब एक्साइटिंग बनेगा। लाइक समझ रहे हो, आप दोनों मिलके एक गोल के लिए काम कर रहे हो और साथ में हो, ऐसा नहीं कि अलग हो, आप साथ में हो, एक दूसरे को पढ़ा रहे हो। कॉलेज का भी पढ़ाई होता है, असाइनमेंट होता है, होमवर्क होता है, वो सब चीज़ भी आप साथ में कर रहे हो और ग्रो कर रहे हो। बट इसका डीमेरिट ये होता है कि अगर बाय एनी चांस, बहुत सारे रीजंस होते हैं, वो भी मैं बात करूंगा, ब्रेकअप के रीजंस यार, कॉलेज में ना दिल टूट जाना या चीट होना, चीट करना, ये सब चीज़ कॉमन हो गया आज के डेट में, ये ट्रेंडिंग हो गया, मतलब ट्रेंड चलता है। कोई अगर ऐसा करता है तो हाँ यार मैंने डिच कर लिया, वो मुझे पसंद नहीं है, कोई और पसंद आ गया, तो ऐसा सब चीज़ होता है। ये सब चीज़ से थोड़ा सा बच के रहना, बच के नहीं रह पाओगे, ये अल्टीमेट फैक्ट है यार, आज नहीं तो कल फेस करना पड़ेगा। 90% ऑफ द स्टूडेंट्स को, कॉलेज इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को फेस करना पड़ता है। I am one of them. <laughs> मेरी स्टोरी मैं बाद में बताऊंगा डिटेल में कभी, तो और अच्छे से रिलेट कर पाओगे। अभी मैं जनरल बता रहा हूँ, आप भी रिलेट कर सकते हो। ये वीडियो का 90% पार्ट कहीं ना कहीं मैं अपने लाइफ स्टोरी से रिलेट करके बता रहा हूँ। My channel is about experience sharing and these are some dark secrets, dark unknown facts और untold stories of engineering. That's why this is part 3। So merits मैंने बता दिया, आप काम कर सकते हो, चेकलिस्ट बना सकते हो, एक दूसरे को उठा सकते हो, फिर वेब डेवलपमेंट, एंड्रॉयड डेवलपमेंट या फिर full stack development, front end back end वगैरह, Python programming, machine learning, data science, बहुत सारी चीज़ों में आप एंटर कर सकते हो, साथ में सीख सकते हो, इंटर्नशिप, जॉब, एवरीथिंग। बट अगर नहीं है कोई तो अकेला फील करने की ज़रूरत नहीं है यार। आप खुद सफिशिएंट हो, खुद काफ़ी हो, हमेशा आपको किसी और की ज़रूरत नहीं है कि आप आगे बढ़ो, आप अकेले बहुत कुछ कर सकते हो। बट अगर साथ होते हो कुछ टाइम बाद आप बिछड़ जाते हो, है ना, तो उस टाइम पे बहुत बुरा लगता है। You can talk to me यार, my Instagram I D is there, I am Akash Dash. वहाँ पे आके खुल के कुछ भी बता सकते हो, आपका प्राइवेसी, आपका पूरा सिक्रेसी मेंटेन रहेगा, पूरा सीक्रेट रहेगा मेरे पास। We can talk about it in a mature way. आप लोग का Heartbreak हुआ या फिर कुछ भी ऐसा हुआ है, शुरुआती टाइम में हो गया तो अच्छी बात है, बट ज़्यादा टाइम अगर खिंच गया, बहुत टाइम बाद होता है तो फिर और ज़्यादा हर्ट होता है। सो, मैं ये बताना चाहूँगा कि यार बोलने को तो बहुत कुछ है, वीडियो लंबा हो जाएगा। मैं छोटे-छोटे पार्ट्स में ही अपना स्टोरीज, अपना एक्सपीरियंस शेयर करता रहूँगा, आपके साथ रिलेट करता रहूँगा। मुझे और ये बताना था कि कंक्लूजन ये है, ये अच्छा भी है, ये बुरा भी है। I am talking about relationship, but manage करना आपके हाथ में है, प्रायोरिटी देना आपके हाथ में है। आप अगर खुद को भूल के, खुद को इग्नोर करके सामने वाले को अपना भगवान बना लेते हो ना, आशीर्वाद नहीं मिलेगा। ओके, सो प्रसाद चाहिए, अच्छा रिजल्ट चाहिए, then you need to work on yourself, you need to give yourself the top priority. I hope आपको कुछ समझ आया होगा यार। किसी के सेंटिमेंट्स हर्ट हो गए तो I am really sorry. मेरा ऑब्जेक्टिव ये नहीं था कि किसी को मैं हर्ट करूं या किसी के अगेंस्ट में बोलूं। मैं बस फैक्ट और रियलिटी के बेसिस पे बात करता हूं। और अगर अच्छा लगा, दिल से अच्छा लगा तो कमेंट में बताना। आगे भी कुछ stories, like I have a story related to the entire intoxicants, like जो भी टॉक्सिक चीज़ें होती हैं, अल्कोहल, फिर वीड, देन जितने भी चीज़ें हैं ना, जॉइंट, बॉन्ग शॉट वगैरह सब, हाँ एवरीथिंग, उसके related I have a different story, I have a different experience, वो मैं शेयर करूँगा अगर आप चाहते हो तो पार्ट फोर में, if you want part four, if you are enjoying this series. Otherwise we will come back कि आप वापस कैसे कर सकते हो टेंथ ट्वेल्थ के बाद सॉफ्टवेयर इंजीनियर, क्या क्या फील्ड है एक्सप्लोर करने के लिए, क्योंकि मैं अभी जिस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ ना, कोई बात नहीं कर रहा है इस चीज़ के बारे में, बट एक्सपीरियंस सब करते हैं। Okay, so thank you so much for watching this video. यहाँ तक वीडियो देख लियो तो प्यारा सा कुछ कमेंट कर लो, कैसा लगा इस वीडियो को देख के, कुछ सवाल हैं तो कमेंट में बताना, उसके रिलेटेड वीडियो बन जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Channel पे नए नए आए हो ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye bye, take care.